ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूँगा, साथ ही महाशिवरात्रि से संबंधित जानकारी दूँगा, उपाय बताऊँगा। यह उपाय करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, सुख और समृद्धि बढ़ेगी, जीवन में आ रही सारी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। महाशिवरात्रि का जो दिन होता है ये बहुत बड़ा दिन होता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है, आराधना की जाती है और भगवान शिव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। देखो, महाशिवरात्रि वाले दिन आपको क्या करना है, ग्यारह बेर के फल लेने हैं। बेर जो होती है, बेर का जो फल होता है वो ग्यारह आपको लेने हैं। ग्यारह चावल के दाने और ग्यारह धतूरे के जो पत्ते होते हैं वह आपको लेने हैं, ग्यारह ही बेलपत्र। ये चार चीज़ें आपको ले लेनी है। यह आपको शाम को सात और नौ के बीच में उपाय करना है। सबसे पहले आप भगवान शिव जी का अभिषेक करेंगे। अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है। उसके बाद में एक एक बेलपत्र, एक एक धतूरे का पत्र और एक एक चावल और एक एक बेर भगवान शिव को समर्पित कर देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्य ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए आपकी पुत्र धन की मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन जो व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करते हैं उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। महाशिवरात्रि वाले दिन जो व्यक्ति भगवान शिव को धतूरा अर्पण करते हैं उनकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी होती है और हर प्रकार की इच्छाएं पूरी हो जाती है। बहुत बड़ा दिन होता है महाशिवरात्रि। महाशिवरात्रि वाले दिन जो व्यक्ति भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, भगवान शिव को धतूरे का फल अर्पण करते हैं, गौ माता की पूजा करते हैं और गौ दूध से भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। महाशिवरात्रि वाले दिन गौ माता के मस्तक पर हाथ रखें, उसके बाद गौ माता को गुड़ रोटी खिलाएँ और उनके दूध से भगवान शिव का अभिषेक करें। जो आप चाहोगे वह आपको प्राप्त हो जाएगा। बहुत बड़ा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। आने वाला समय इन राशियों का बहुत ही अच्छा रहने वाला है, जो राशियां मैं आपको बता रहा हूं। दोस्तों, वृषभ राशि बहुत ही भाग्यशाली राशि कह सकते हैं। वृषभ राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर, कुंभ और मीन राशि। दोस्तों, यह राशियां इतनी भाग्यशाली हैं, अब इनका सभी कार्य शुरू हो जाएँगे होने और जो भी अड़चने आ रही थी, परेशानी आ रही थी, इनकी सभी परेशानियां दूर हो जाएँगी।
सभी राशि वाले शिवरात्रि वाले दिन बेलपत्र पर गाय का घी लगा करके और साथ ही एक धतूरा भगवान शिव को समर्पित कर दें। भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाएं, अपना नाम और गोत्र उच्चारण करके भगवान के सामने अपनी इच्छा बोलें, आपकी हर मनोकामना पूरी। साथ ही इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे चौमुखी दीपक जला करके सात परिक्रमा करनी चाहिए, इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें, आपकी हर मनोकामना पूरी।